आजकल एक बहुत ही बड़ी समस्या हम सभी लोगों के सामने देखने को मिलती है कि दंपत्य जीवन में फैमिली प्लानिंग या आगे बच्चा ना होने की समस्या बहुत ज्यादा कॉमन होती चली जा रही है। इसके लिए बहुत सारे जतन लोग कर भी रहे हैं, अलग-अलग तरीके के ट्रीटमेंट्स लोग ले रहे हैं, फिर भी सफलता प्राप्त नहीं होती। और ज्यादातर लोगों का या अक्सर हर किसी का जीवन के अंदर ये मन तो होता ही है कि उनकी फैमिली में संतान सुख की प्राप्ति जरूर हो। मैं इस वक्त पुत्र और पुत्री की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ संतान की ही बात कर रहा हूं और मेरा इस बारे में कोई भी यकीन नहीं है कि पुत्र की प्राप्ति हो या सिर्फ पुत्र की प्राप्ति ही हो। इस विषय में पूरी डिटेल में बात करूंगा कि किस किस दिशाओं में, किस किस जोन्स में, किस किस डायरेक्शन में क्या क्या होने से और लास्ट में फाइनल रेमेडी क्या आपको करनी चाहिए जिससे संतान सुख की प्राप्ति आपको जरूर हो और आपके दाम्पत्य जीवन में या आपकी फैमिली में वो सुख जरूर आए। तो सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को यह बता दूं, ये वीडियो सिर्फ तभी कैपेबल है आपको उपाय देने की जब आपके बायोलॉजिकल रीजंस सही हैं। कुछ लोग ऐसे भी कहेंगे कि बायोलॉजिकल फिट नहीं है या उनके शरीर में कुछ ऐसी समस्या है जिसके कारण उनको बच्चों की प्राप्ति नहीं हो सकती, चाहे वो मेल के साथ हो चाहे वो फीमेल के साथ में हो, तो इसमें दिए गए कोई भी उपाय काम नहीं करेंगे, क्योंकि बायोलॉजिकल अगर आप सही नहीं हो तो उपाय कैसे काम कर सकता है, ये समझने वाली बात है। हम सबसे पहली बात तो यही करेंगे कि किस कौन कौन सी दिशा जो है वो काय इस बात के लिए रिस्पॉन्सिबल है या काबिल है कि वो आपको एक संतान की प्राप्ति दे सके। तो सबसे पहली अंडरस्टैंडिंग ये आती है कि बच्चा पैदा करने के लिए मैट्रिमोनियल हैप्पीनेस या सैया सुख जिसको हम कहते हैं, बेड प्लेजर्स की हम बात करते हैं, वो सही है कि नहीं है। तो उनकी जो दिशाएं होती हैं वो है north of north west. North north west जो दिशा है वो दिशा सही होने का मतलब भी क्या है, इस पे भी हम बात करेंगे। इसका डायरेक्ट रिलेशन बच्चों से नहीं है, इसका डायरेक्ट रिलेशन है आपसी आकर्षण से, आपसी अट्रैक्शन से इसका संबंध है। जब एक अट्रैक्शन फील नहीं होता एक मेल को या फीमेल को, तब भी हार्मोन्स की कमी के कारण ऐसी गड़बड़ हो सकती है कि बच्चों की प्राप्ति ना हो। तो सबसे पहले नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में क्या नहीं होना चाहिए इस पे हम बात कर लें। तो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में नहीं होने वाली चीज है टॉयलेट नहीं होनी चाहिए। यहां पर डिटेल में बात करूंगा, हर विषय में बात करूंगा, पितरों की भी मैं बात करूंगा इस वीडियो के अंदर, तो आराम से देखते हुए चलना। टॉयलेट जो है वो यहां पर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। लाल रंग यहां पर नहीं होना चाहिए, पीला रंग भी यहां पर नहीं चलेगा, नहीं ही होना चाहिए। पीला रंग, येलो कलर यहां पर नहीं होना चाहिए। टॉयलेट मतलब शौचालय यहां पर नहीं होना चाहिए। जब हम ये नहीं होना चाहिए की बात करते हैं तो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा? ब्लू कलर की टेप टॉयलेट सीट के चारों तरफ लगा देनी है। और जब भी मैं ये सब बातें करता हूं आपको टू द स्केल प्लान बहुत ज्यादा जरूरी है। ड्राफ्टमैन की हेल्प से टू द स्केल प्लान बनवाएं, उसी के बाद आगे बढ़े। लाल रंग की जगह पे आप क्या करवा सकते हो? <clears throat> ऑफ वाइट कलर करवा सकते हो या बार चार्ट के अकॉर्डिंग बैलेंस कर सकते हो, जिसमें ब्लू या ग्रीन कलर का या व्हाइट कलर की हेल्प मिल सकती है। In general off white colour करा दो अगर आपका लाल रंग वहां पर है तो, या पीला रंग वहां पर है तो, इससे आपको काफी सुविधा मिलेगी। और साथ ही साथ में आपसी संबंध के लिए अगर आपका कमरा यहां पर हो जाए तो वो बहुत ही ज्यादा उत्तम रहेगा। अगर आप न्यूली मैरिड कपल हो और आप एक बच्चा पैदा करना चाह रहे हो या संतान का सुख चाहते हो अपने जीवन के अंदर, तो आपका कमरा भी हो जाए। कमरा नहीं हो सकता तो दूसरे केस में आपको क्या करना है, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में अपनी फोटोग्राफ लगा देनी है। किसकी फोटोग्राफ लगानी है? कपल की। कौन से कपल की? आपकी खुद की। विवाह की फोटो हो तो बहुत ही बढ़िया है, शादी की, मैरिज की फोटो हो तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। अगर मैरिज की फोटो नहीं है, इस बात का ध्यान रखना कि आप दोनों ही होने चाहिए, मतलब मियां बीवी, हस्बैंड वाइफ ही यहां पर हो। अगर शादी की फोटो नहीं है तो कोई भी कपल की फोटो निकाल लें जो एक आपको उस पर इंटरनेट में मिल सकती है, उसकी फोटो आप यहां पर लगा सकते हैं। एक फोटो का सैंपल मैं भी आप लोगों को भी दे देता हूं, उससे आपको ये चीजें समझ में आ जाएंगी कि कैसे देखी जानी चाहिए। तो सबसे पहली बात, कौन सी फोटो आप लगा सकते हो? ये जो फोटो है ये एक काइंड ऑफ आइडियल फोटो है। इसको व्हाइट कलर के फ्रेम में या ब्लू कलर के फ्रेम में नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में अगर आप लगा देते हो तो आपके लिए बहुत सही रहेगा और आपको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आई होप कि आपको इतना तो समझ में आया होगा। अब आगे दूसरे मुख्य रीजंस के ऊपर बढ़ते हैं। आप लोग बोलोगे कि ठीक है, हमारा आकर्षण तो है ही जी, अब बात करते हैं कि वैसे ही बच्चा नहीं हो रहा, बहुत आकर्षण है जी, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई बायोलॉजिकल रीजन भी नहीं है। तो दूसरी मुख्य रूप से दिशा निकल कर आती है साउथ वेस्ट, जो पितरों की दिशा है। <clears throat> पितरों की दिशा या एंसेस्टर्स को, अपनी लिगेसी को, अपने वर्चस्व को, अपने परिवार को आगे बढ़ाने की दिशा कही जा सकती है। यह स्टेबिलिटी की कारक भी होती है। इस दिशा के अंदर टॉयलेट होने से, इस दिशा के अंदर टॉयलेट होने से, हरा रंग होने से या लाल colour, red colour, green colour, जिन लोगों को इंग्लिश में बात करनी है, या हरा <clears throat> लाल रंग, ये सब चीजों का विशेषकर यहां पर चीजें नहीं होनी चाहिए, आपको काफी तकलीफदेह हो सकती हैं। यहां पर काला रंग भी नहीं चलेगा तो वो भी तकलीफदेह हो सकता है। यहां पर ओवरहेड वाटर टैंक जो कि ज्यादातर लोग लगाते हैं वो भी नहीं होना चाहिए। ओवरहेड टैंक कतई ही नहीं होना चाहिए, कतई नहीं होना चाहिए।
एक बात, इस, इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो काफी हद तक आपकी सारी चीजें सही रहेंगी। अगर टॉयलेट है, इन सबको तो आपको हटाना ही होगा, कोई इलाज नहीं। टॉयलेट और ओवरहेड वाटर टैंक है तो उसके आसपास पीली रंग की पट्टी या ब्रास की स्ट्रिप अगर आप लगा दोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। ये स्ट्रिप्स वगैरह बड़ी ही इजीली मार्केट में अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर भी डाल दूंगा, आप लोग उनसे भी ले सकते हो। सौ, डेढ़ सौ, सवा सौ, दो सौ रुपए तक का इनका रेट होता है। अलग अलग जगह पर अमेजन वगैरह से भी आप खरीद सकते हो, अपने आसपास से भी ये सब चीजें बनवा सकते हो। नॉर्मल टेप्स होती हैं, कोई खास इसमें मंत्र वगैरह नहीं फूके होते, नॉर्मल चीजें होती हैं। <clears throat> दो दिशाएं मैंने आपको बताई, इनमें ये नहीं होना चाहिए। इसके अंदर भी अगर आप अपनी एक फैमिली फोटोग्राफ, इस, इस वक्त जो फोटोग्राफ आएगी वो फैमिली की आएगी, मतलब पूरी पीढ़ियों की होती है, जिसमें एटलीस्ट आपके फादर हों, अगर दादाजी वगैरह हों, उनकी फैमिली भी हो तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो एटलीस्ट आपके फादर हों और फिर आपके आगे वाली जो पीढ़ी में जो भी लोग हैं वो पूरी फैमिली हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। एक बात ये हो गई, इसका फ्रेम जो होगा वो गोल्डन होगा या येलो फ्रेम होगा। इसके आगे बात करते हैं, last but not the least, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दिशा है ईस्ट नॉर्थ ईस्ट। और ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में बढ़ने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं, एक जनरल दिशा है नॉर्थ ईस्ट, वो किसी भी चीज के लिए बहुत ज्यादा दुखदाई होती है, मतलब अगर वहां पर कोई वास्तु दोष होता है तो उसको मैं बाय डिफॉल्ट मान के चल रहा हूं। आप सभी लोगों को पता भी लग गया होगा पुरानी वीडियोस में कि उसके अंदर वास्तु दोष होने से आपको कोई भी फायदा नहीं होता किसी भी तरीके का। तो मैं उसके बाद बढ़ता हूं ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, या मैं एक और इससे पहले बात बोल दूं, ब्रह्मस्थान। ब्रह्मस्थान खंडित होने से, शाफ्ट होने से, टॉयलेट होने से, किचन होने से भी तकलीफ आती है और उसका भी कोई इलाज नहीं है, नॉर्थ ईस्ट का भी कोई इलाज नहीं है। ईस्ट नॉर्थ ईस्ट के अंदर टॉयलेट होने से, किचन का बर्नर होने से, रसोई घर का चूल्हा होने से, शौचालय होने से, लाल रंग होने से, पीला रंग होने से, यहां पर तकलीफ दे मामला बनता है और आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पाती है। इन सब चीजों को ट्रीट करो। टॉयलेट के लिए यहां पर हरा रंग चलेगा या स्टील की पत्ती चलेगी। इतने सारे उपाय आपको करने हैं या इनमें से चीजों को मैच करना है अपने घर का वो बनाकर, नक्शा बनाकर। 99% लोगों को ये सारे तथ्य अपने घर में मिलेंगे जिनको संतान सुख की प्राप्ति अभी फिलहाल के लिए नहीं हो रही है। इन सब चीजों को करोगे 100% योग बनता है कि आपकी सारी चीजें चलने लगे और होने लगे, कोई ऐसी बात नहीं है। लास्ट में मैं ऐसे उपाय देता हूं जिनसे आपको डायरेक्ट फायदा हो। अगर आपके ये सब चीजें नहीं घर में मिल रही हैं, मिलने के बाद भी आपको उपाय कर लेने चाहिए, तो बच्चे की फोटो, <clears throat> एक न्यू बॉर्न बेबी की फोटो किसी की भी हो, baby boy, baby girl, child की फोटो, ये कभी सोचकर मत लगाना कि बेबी बॉय की ही लगानी है, बेबी गर्ल की ही लगानी है। नॉर्मली जो फोटो आपको मिले, पैर मिले, नन्हे से पैर मिले, आपको उस तरीके की कोई फोटोग्राफ वगैरह वेस्ट दिशा, प्राप्तियों की दिशा के अंदर लगा देनी है और उसके पीछे ये प्रेजेंट टेंस में लिख देना है कि हे भगवान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमें हमें बच्चे की या संतान सुख की प्राप्ति हुई। ये आपको कर देना है। ये उपाय बहुत ही अच्छे तरीके से कारगर होता है, बहुत अच्छे तरीके से काम भी करता है और आपको अच्छे रिजल्ट्स भी देता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यूं ही वीडियोस को प्यार करते रहें और कमेंट्स में जो भी विषय आप सुनना चाहते हैं उसके बारे में जरूर लिखें। मैं ऐसे ही वीडियो बनाकर आप लोगों का मार्गदर्शन करने की पूरी कोशिश करूंगा। आप सभी का धन्यवाद और आभार।